राष्टगीत और राष्टचेगान एक ही है या अन्तर है उन्हें एक है है इक ही है च आप जादर जनेरेशनल डेपलंप होगी थै मौदी क्या आनीं होगे आप एक भी नेता का बेटा वतादीजिए जो फोज में हमको वता दीजे लिके दे दीजिए हम मान जाएंगे कि ओधेष्भक्त है उसका बेटा है एक भी हुई है क्या डेबलेटा है अब ही सब को फोन चलाना आ गया सब करेंगे इस पर पहले से चला रहे हैं तो मैं सब के ब करते तो क्यों वोलते हैं करते तो आज युवा अंधोलन नहीं करते हैं अगर में ग्रेज़ोट हो के स्टिक्रिटी जार्ट की जोब कर रहा हूं तो आप अनपड़ों के आप परदानमत्री के हो अरे मैं हजार पे कर दोजार कर नोट लेकर जाओ ना सिर्फ दो चीज़ आती है मार्ट किट से खरीदने में नमस्कार मैं पुझा आप देख रहे हैं जनितावाज इस वक्त में मौजूद हूँ दिल्ली के कनोट प्लेस में कनोट प्लेस में यू तो लगातार यहां पर लोगों की भीड जमा रहती है और यूबा भी यहां पर आते जाते रहते हैं यहां पर आप देख सकते हैं के उपलक्ष में लगातार यहां पर जो है अर जगा तिरंगा ही तिरंगा दिखेगा पूरी दिल्ली जो है तिरंगे से शुमार दिख रही है एकदम रोशनिया दिख रही है तिरंगे में लाइट लगी हुई है सब जगा पर और तिरंगा ही तिरंगा है चाहे वो गाड़ है किस तरीके से लोगाँ यहां पर लगातार यह यह लोग करते रहते हैं कब सिके जए शारे बंद्याम साथ को भर किसून मॉट है प Globe क्या है यह चार पांच बार यह जो अभी आपने कीा हम काफी टायम से प्रैक्टिस कर रहे हैं पांच ए Nikki साहल हो गया तो हम सारे एक साथ ही प्रैक्टिस करते हैं तो हम प्रैक्टिस के जोगी तो देशबक्ती भी होगी दिलों में तब जो शूट के लिए बश्चपन से हां तो राष्ट्यगीत पगेरा भी जानते होगे जानते हो यह सुना देने तो राष्ट्यगीत और राष्ट्यगान एक यह अंतर है उनमें एक है एक है एक है थोड़ा नित्रत समय होता है अंतर क्या होता है ठीए अचा राष्टेगीत कौन सा है जर शुना थो राश्टेगीज पुरपरी सुना ना गुगल देख रहे हो राश्टे भक्ति खराब हो गई आपके बच्पन से बता रहे हो भक्ति है अंतर फ्लिपिंग बोल रहा था मैं आपको मैंट किदर है मैं फ्लिपिंग तो मैं बच्पन से अभी आपने बोला कि मैं बच्पन से देश हम फ्लिपिंग बॉल रहा था आरे देश बंड रहा है तक हम अमृत महट कर दिया के अमृत सब मन रहा है बंद्राया आपकी पहले आपकी बार कुछ जादा है व है यह समय है नहीं था अब शादा जन्रेशन डेवलेप हो गई है जाए जाय डेबलेप होगी है कैसे मोधी जी के आने की नहीं तहीं दो थी अभी है क्या डेवलेप्मेंट अभी सबको फोन चलाना आ गया सबके बास फोन तो पहले से चला रहे मैं सब के पास था नहीं ना उस ताम पर नहीं ने फोन दिया है जो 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 बेकार चीजा बंद होगी तो लोगों को वाप प्लेट फॉर्म मिल रहा था अपना प्रफर्मेंस दिखाने का तो वहां पर अलग अलग टैलेंट थे बड़ खराब इस लिए बंकर दिया सिंपल जर यही बता उ है यह थी पर ता में मात्रमन है वंद मात्रम पका को बंदे मात्रों तो तो सुना तो थोड़ा है तो नर्वस में थोड़ा थोड़ा की और लोगों में देश बगती थोड़ा सब्सक्राइब जात जाएगी और लिव यई यह बनिया थे प्ले अंद आठ किसी को बंदे मात्रा तो गादी जी तोड़ा सा पूर वन्दे मातरम वंदे मातरम सुजीलाम सूफ यह एक म मातर मरू को वन्दे मातर इसे को से हो इस एक है यह टो अचा राश्रिकान आता है किसी को आता है तो राश्रिकान जाके सुना दीजी आप भी जन गनमन अधिनायक जयाए बारत बागय विदाता बंजाब सिंद गुजिराट मराठा द्राविर उचिकल वंग बींदई माचल यमना गंगा उचल जलत तरंग तब सुब नामे जागे तब सुब आसिस मागे गाए तब जयागाथा जन गनमंग जायक जयाए बारत भागय विदाता जयाए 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 लगों के अंदर जागा है अच्छा यह बताओ ती तो पहले अच्छा ती रंगे की तीन रंग जो है वह किस चीज के प्रतीक है एक तो सहीद की हो गई एक तो हड़ियाली की हो गई एक अपने सांती की प्रतीक है अब कोई दिक्कत नहीं सही है आप इनकी बातों से सहमत हो तीन प्रतीक है प्रतीक है और हरी आली जो दिखाता है हो हरा रंग और उसमें जो आशक चक्र है उसमें 24 आरे जो यह यह देश्वासियों को यह मारगा दर्शन करते हैं कि हमें 24 गंटे देश की सेवा करनी चाहिए जो तिरंगा है उसमें सबसे पहला कौन सा कलर आता है के सरी आता है लेकिन अभी जो लास्ट में है तिरंगा उल्टा पकड़ लिया था आपके अभी नेताओं ने नेताओं वो उनको उत्रहा नहीं होगा ने नेताओं कोई भी नेता हो उससे लोगों से लोगों से लोगों का नेताओं करते इन चोटी-चोटीम मतलब माना की ये बड़ी गलति है लेकिन चोटी-चोटी गलति हर इंसान गलतियों का पुत्लाई जंडा पकड़ा जा सकता है ये गलती है लेकिन लगातार तिरंगे का अपमान हो रहा है यती नर्सिंगा जन को जानते हैं उन्होंने तिरंगे का भहिश्कार कर दिया भगवा पहले है देखिए मेरे लिए मैं महाराष्ट्रा से हूँ हमारे लिए भी तिरंगा सबसे पहला है कोई जम्मू काश्मिर से होगा उसके लिए भी तिरंगा ही पहला है भगवा पहला होने की कोई मतलब यह सवाली मुझे सही नहीं लगा भगवा पहला होने की बाती नहीं है ना ही हरा पहला हो सकता है ना ही सबसे पहला हो सकता है यह तीनों मिला के ही तिरंगा बन सकता है इसलिए अलग अलग रहेंगे तो तिरंगा बनी नहीं सकता है इसलिए त और परतीक के बारे में भी लोगों ने बताया तो इनके अंदर भक्ती है इदर आओ इदर आओ तो यह आप सामने देख सकते हैं यह बड़ा सुंदर तिरंगा बनवाया है क्या बात है पढ़ते हो जी कंसी क्लास में टेंट में हो जी और एक्जाम नहीं देने पड़ेंगे अ बतातीक है आजि यहीं हमें है काफी दिन के बाद टिरंगा धी दिरमेबधी अंडर ना गितर ने से नहीं पता चलता चलता थ्यसे पता हो गह जब enfrentい वह श्यक्तोगा और व्हार भी नेता का बेटा जयायो से जो फौज में हमको बता दीजे लिखे दे दीजे हम मान जाएंगे कि वो देश भक्त है उसका बेटा है एक भी आम आम आदमी का बेटा और जाता है सई होता है उसके लिए सी फे बोनस दे दिया भाई हां पांच लाग तेरा है तो क्या उससे जिंद्गी मिल जाएगी हां मिल घ्रड्डे जरने का थाक भी स्टाबर ऊपर जोजाएगों में उर्फार्डर को यह पोदिक है कोई दिकातर मिल रहां कोई दिकात निए देश के सेवा करने लिए चार साल बहूत है बहुत है लेकिन लोगों कैंसल कर दी और मैं 2020 में अधियर फिट था और मेरे पास NCC कोटा था तो मेरे सीधा जोइनिंग थी मेरी और यह अगर यह लोग ऐसा नहीं करते तो मैं आज फोजम होता लेक्ष नेता मोदीजी नी जो ऐसा किया इनको एक वारी अपने बच्चों के बारे में स उसके बाद तुम उसको चार साल की नोक्री देरे हो चार साल में बच्चा तीन साल तारी करें बाद नुश्ने होड़ार होगा। पुझा मैं आपने आए और जाकी मैं उन्नीस वाले एरफोर्स में में नाम था तो और यह लोग बोल रहता है कि कुछ आंतरी गणबडी के कारण से डीले और आका रिजल्ट आप उसी समय बोल देते हैं कि हम नहीं योजनल आ रहे और बच्चे अलग जगा एक्जाम दें महीं चार साल के बाद जो है security guard की वीजेपी में दफ्तर में आपको नोक्रिया मिल जाएंगी मैं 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 ग्रेशन होके मैं security guard की जोब करूंगा क्या अगर मैं ग्रेशाट होके security guard की जोब कर रहा हूं तो आप अनपढ़ होके आप परदानमंत्री क्यों हो आप चाहे बे जाते हैं जो बच्चे ग्रावनिकांस चार साल करके जा रहा है उसीप चार साल के बाद लगे गए बताव मैं में नाम में चंदर परकास हैं कहां से आए मैं मैं दल्ली कही हूं तैयारी कर रहे थे आप हताश है हम बाकी वैसे तो मैं मेरा तो और जास्ट हो चुका है बट दूसरी फिल्ड में हो गया मेरा अंटी विसी में बढ़िया बहुत गलत किया जिन बच्चों के साथ जो गलत किया मेरा खुद का भाई वह मेरे साथ त्यारी कर रहा था उसके साथ बहुत गलत हुआ है तो यह सब चीजां नहीं करने चीए आप मुझे पार्टी से को मतलब आप अगर दूखी है और मोनबृत करा है कुछ कि भी करा लो देश में पूरे में आर्मी तयारी करी और मैं जब इनमें जाता है मोनबृत करने से क्या होता है अज़ने हैं और पूरे देश नहीं कि अगर हमारे पास 75 साल के बाद हम इतने नहीं पड़े यह तो बहुत गलत कि और सब खुश हाल हैं किस कोई दुखी नहीं है इस देश में आप एक स्टुडेंट से पूछे जो बच्चा त्यारी कर रहा है उससे बुद्लागर वो खुशी है तो बता दो बिल्कुल खुशी नहीं कोई भी स्टुडेंट खुशी नहीं है कि यहां कि यूवा है एक विवास से पूछ के बताईए की वो खुस है योजना से हां अगर खुस होता तो वह better तो करता है इतना वड़ा अंदोलन हुआ ना यूवाँ का वो विरोध क्यों करता हुआ खुस होता तो वह भी तो चाहता है कि हां हम आर्मी में जाए सरकार को क्या है वो तो बोल दिया अब मैं खड़ा हो के यह बोल दूँगा कि हाँ भाई बेरोजगारों को रोजगार मिल मेल बोलने से कुछ नहीं पर दिखाओ नहीं आंधोलन आप करना फाइदा है नहीं मोधी का राज है जब मन होगा और तो तो मैं बोल रहा हूं पर्धान मंत्री नहीं फथा सब्सक्राइब ड़ोба चल रहा है जब आया 4 नलगा दिया चलो खला जाना अदर बहुत नाराज्जगी की बात नहीं जाना चाहता था 2 साल गया यह अंगली वज़ए से चट कर दो साल में रनिंग किया हूं आर्मी में ऐसा नहीं में शोड़नी का जैसे आपने बोला कि जो मोदी हो देश के राजा है यह घलत है राजा बनाया किसने हम ने बनाया है इस देश की जंता ने बनाया है जब जनते को कोई सुख नहीं मिल रहे तो कित चीज के राज़े वह तो दावे बादे तो करे जा रहे हैं तो मिनार मैंने बन वाय मैं दावा कर रहा हूं लेकिन इसका क्या सबूत है बताओ जूट बोल रहे हैं आप लोग खुश नहीं है सब्सक्राइब बन रहे हैं अच्छी वाली बात है लेकिन अब इस पेट का क्या करें अब बताई है विश्व गुरू बन रहे हैं विश्व गुरू बन रहे हैं यह हमारे बढ़ेगा तभी तब दम कदम आगे चलेंगे जब यह दम तोड़ देगा तो हम कदम आगे नहीं चल पाएंगे तो हम करेंगे क्या बताओ अज अम्रीत महत्सब पूरे देश में मनाया जा रहे हैं जंडे घर घर ले रहे हैं लेकिन यूवा नाराज है मैं देखें नाराज तिरंगा अच्छी पैसा है तो हमारे नहीं अगरे पत्तिन यहां पधर लेकिन जो कुछ भी युवा के साथ हो रहा है वह गलत हो रहे कर रहे हैं कि अब आज उनका कोई साथ नेता या किसी भी सरकार कर नेता घर किसी के घर जाके नहीं देखता श्रीप बोट वांगेगा तब पैर भी चुएगा हात भी जोड़ेगा कदमों में भी गिरेगा वो उसके बाद जीट जाता है तो जनता गई भाड में कौन क्या हो रहा है कोई मतलब नहीं जुम्ला चल रहा है जुम्ला चल रहा है तो देखिए आज आजादी के अमरित महसब की जो है यहां पर खुशिया देखी जा सकती है 14 आगस्त है लोग खुश है यूवा नाराज दिख रहा है सोचिए यूवा न लेकिन आप देखिए हिंदू राष्टे भी बन रहा है जहां घर घर तिरंगा लहराय जा रहा है वही लोग बेघर भी हो चुके हैं लोगों के घरों पर बुल्डोजर चुका है लेकिन यहां पर यूवाओ से जब मैंने पूछा तो अगनी वीर जो है लाई गई योजना थी उसके मताबिक यहां पर यूवाओ में रोश है लगातार वो इसका जो है बहिशकार कर रहे हैं कि इस तरीके की योजनाए नहीं लानी चाहिए थी आपने उनके दर्द को सुना लेकिन आज घर घर तिरंगा लहरा रहा है आजादी के 75 साल मनाय जा रहे हैं आजादी का अम्रित महुतसम मनाय जा रहा है लेकिन यहां पर लोग अभी भी रोश में हैं तो सोचिए रोश में क्यूं हैं जहाँ एक तरफ वी जपी का एक प्रोग्राम चलता है मोन किया जाता है वही पर यहां यूवा इतने रोश में है और लगातार अपने रोज़गार को लेकर और अपने ये कमाई को लेकर महंगाई को लेकर उनकी शिक्षा को लेकर लगातार इनके ये मुद्दे उठाए जा रहे हैं कि आज रोजगार नहीं है यूवाओ के पास जो यूवा है वो लगातार इसी तरीके से यहाँ पर अपने सुना भी होगा कि किस तरीके से यहाँ पर तिली!